हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Raman Effect. तो Raman Effect का जो महत्वपूर्ण कंसेप्ट है वो सारा मैंने इस बोर्ड पर कवर किया हुआ है। तो मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि Raman Effect क्या है और साथ-साथ Raman Effect का एप्लीकेशंस पोर्शन भी डिस्कस करेंगे और Raman Effect की कंपैरिजन भी करेंगे बाकी जो इफेक्ट होते हैं उनसे। तो Raman Effect में जो भारत को एक बार ही नोबेल प्राइज आया वो इसी, अ, इफेक्ट के ऊपर था, रमन का, CV Raman के लिए इफेक्ट था जो CV Raman ने डिस्कवर किया था। इसमें हमें क्या है कि जब हम तीन तरीका के इसमें सबस्टेंस यूज करते हैं, एक हमारा होता है गैस या लिक्विड या ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल। अगर इनके ऊपर हम विजिबल और अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन इंपोज करते हैं, विजिबल और अल्ट्रावायलेट रेडिएशन की जो, आ, हम सब जानते हैं कि फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का रेंज भी हमें पता है कि किस रेंज में होती हैं इनकी। तो ये भी याद रखें कि जो हमारा विजिबल होता है उसे तो हम लेते हैं 380 एंगस्ट्रॉम से लेके 7800 एंगस्ट्रॉम, और जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन होता है वो उसे 100 एंगस्ट्रॉम से लेके अप्रॉक्सली 3800 एंगस्ट्रॉम। तो इस तरीका का रेडिएशन हमें डालना होगा, मीन्स 100 एंगस्ट्रॉम से लेकर 7800 एंगस्ट्रॉम के बीम, और बीम कैसा यूज करें, स्ट्रॉन्ग बीम, स्ट्रॉन्ग और इंटेंस बीम। ये जब हम डालते हैं स्ट्रॉन्ग और इंटेंस बीम, स्ट्रॉन्ग बीम और इंटेंस बीम का मतलब यह है जिसकी इंटेंसिटी खूब ज़्यादा हो, कलेक्शंस हो फोटोन का, बहुत सारे फोटोन्स हम एक साथ इंपोज करें तो हम क्या देखते हैं कि अगर हम गैस, लिक्विड और ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल के ऊपर इनका इम्पोजिशन करते हैं तो हमें तीन तरीका के रेडिएशन मिलते हैं। एक ऐसे रेडिएशंस जिनकी फ्रीक्वेंसी सेम रहती है जो हमने इम्पोज की है, और एक जिनमें फ्रीक्वेंसी हमें बढ़ी हुई मिलती है, और एक जिनमें फ्रीक्वेंसी हमारी कम मिलती है। तो आफ्टर जब इनसे गैस, लिक्विड या ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल से इनका इंटरेक्शन हो जाता है स्ट्रॉन्ग और इंटेंस बीम का, विजिबल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन की इनकी वेवलेंथ रीजन है, तो हमें तीन तरीका के हमें जो, अ, स्पेक्ट्रम के अंदर तीन हमारी टकराने के बाद में तीन फ्रीक्वेंसी, डिफरेंट फ्रीक्वेंसी की हमें, अ, जो वेवलेंथ के रेडिएशन मिलते हैं। एक बढ़े हुए के जो हमने इम्पोज किया था उससे ज़्यादा वेवलेंथ के, एक कम के और एक उसी के। अगर हम स्पेक्ट्रम एनालिसिस में देखें तो मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ होगा, this one. इसमें क्या हम देख रहे हैं कि तीन तरीका की लाइंस इसमें देख रहे हैं। एक उसी फ्रीक्वेंसी की जिस फ्रीक्वेंसी का हमने पोजीशन किया था, किसके ऊपर, इनमें से किसी के ऊपर, एक लो फ्रीक्वेंसी और एक हमारी हाई फ्रीक्वेंसी। तो हाई फ्रीक्वेंसी का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी बढ़ गई इसका मतलब वेवलेंथ कम आई।
एक उसी वेवलेंथ का जो हमने इम्पोज किया है और फिर हमने एक हमारी फ्रीक्वेंसी कम की, मीन्स ज़्यादा वेवलेंथ की मिली। तो तीन लाइन्स हमें मिलती हैं। इन तीनों लाइनों में हम इस लाइन को, जो हमारी मेन लाइन है, उसी फ्रीक्वेंसी का फोटोन जो हमने इम्पोज किया था, वो लाइन कहलाती है रेले लाइन। और जिसमें फ्रीक्वेंसी हमारी ज़्यादा मिली वो हमारी एंटी स्टोक्स लाइन हो गई, और जिसमें फ्रीक्वेंसी कम मिली वो स्टोक्स लाइन मिल गई। तो तीन तरीका के रेडिएशंस हमें मिलते हैं। कब? जब हमारा इनके साथ में इंटरेक्शन हो जाता है, किसका? स्ट्रॉन्ग और इंटेंस बीम का। अब हमें इस बात को समझना है कि इसके दो तरीका के जो है कॉन्सिक्वेंस होते हैं। एक कॉन्सिक्वेंस इसका ये होता है कि हम लो रिजोल्यूशन से देख रहे हैं। लो रिजोल्यूशन का मतलब होता है एक मोटा मोटा आइडिया। तो लो रिजोल्यूशन में तो हमें केवल स्टोक्स लाइन और एंटी स्टोक्स लाइन मिल रही है और रेले लाइन मिल रही है। उसके बाद अगर हम हाई रिजोल्यूशन से देखें, हाई रिजोल्यूशन का मतलब क्या हो, इन्हें बहुत नजदीकी से के साथ देखें कि क्या एक ये तीन ही वेवलेंथ की या तीन ही फ्रीक्वेंसी के फोटोन हमें मिल रहे हैं, तो हमें पता चलेगा ऐसा नहीं है, उसके आसपास के भी मिल रहे हैं। तो यहाँ पे देख रहे होंगे कुछ लाइनें जो हमारी वाइब्रेशनल, ये तो हमारी वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम हो गया, वाइब्रेशनल इसको हम बोल रहे होते हैं वाइब्रेशनल Raman Effect, जब हमें तीन मिलती हैं। लेकिन इसके पास पास जो मिलती हैं, देख रहे होंगे यहाँ नज़दीकी से, तो यहाँ पर और भी लाइन मिल रही हैं दीज, और यहाँ पे भी मिल रही हैं। इनमें भी क्या देख रहे हैं, यहाँ पे जो है स्टोक्स लाइन में इंटेंसिटी थोड़ी ज़्यादा है, यहाँ पे इंटेंसिटी थोड़ी कम है। एंटी स्टोक्स लाइन की जो इंटेंसिटी है वो कम रहती है, स्टोक्स की जो इंटेंसिटी है वो थोड़ी ज़्यादा होती है। और रेले लाइंस के पास में जो हमारे पास वाइब्रेशनल में रेले लाइन मिल रही थी, उनके पास भी खूब सारी हमें और डिफरेंट फ्रीक्वेंसी या वेवलेंथ के रेडिएशन हमें मिलते हैं। तो ये इसमें हम देख रहे थे लो रेजोल्यूशन में तो केवल स्टोक्स और एंटी स्टोक्स यही मिलेंगी, लेकिन हाई रेजोल्यूशन में हमें प्योर रोटेशनल, इसका जो कारण होता है, जो यहाँ पर ये पास पास मिल रही हैं, इनका जो कारण होता है वो हमारा होता है रोटेशनल स्पेक्ट्रा। तो स्पेक्ट्रम जो है इसमें दो तरीका का मिल जाता है, एक हमें मिलता है रोटेशनल स्पेक्ट्रम और एक मिलता है वाइब्रेशनल। वाइब्रेशनल में क्या है कि वाइब्रेशनल में तो अगर हम देखें तो हमें ये पता चलेगा कि वाइब्रेशन में तो तीन तरीका की फ्रीक्वेंसी हमें मिलेगी, एक वही फ्रीक्वेंसी जो हमने इम्पोज की है, और एक हमें बढ़ी हुई और एक हमें कम। अगर इस स्पेक्ट्रम को यहाँ से देखेंगे तो अभी मैं इसका एनालिसिस बताऊंगा कि कम और ज़्यादा की हमें कैसे मिलती हैं, मीन्स स्टोक्स और एंटी स्टोक्स लाइन की फ्रीक्वेंसियों में बदलाव क्यों होता है और जो हमारी रेले लाइन है वो उसी फ्रीक्वेंसी की क्यों मिल जाती है। मैं शुरू से ही बताता रहा हूँ, एक चीज़ आपको पहले बताया था मैंने कि बेसिकली क्या होता है कि जो भी हम मॉलिक्यूल हम लेकर चलते हैं, चाहे हमारा गैस हो, लिक्विड हो, ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल हो, जो भी हो, उसके हमारे एनर्जी लेवल्स होते हैं। उन एनर्जी लेवल्स में हमारा जब मॉलिक्यूल होता है तो उन मॉलिक्यूल जब भी रेडिएशन को एब्जॉर्ब करता है तो केवल तभी एब्जॉर्ब करता है जब वो लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट में जा सकता हो और हायर एनर्जी स्टेट खाली हो, अदरवाइज तो वो रेडिएशन को एब्जॉर्ब नहीं करता। वो कॉलिजन जिनके अंदर क्या देखा जाता है कि मॉलिक्यूल लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट में नहीं जा पाया जिन रेडिएशनों की वजह से, वो सेम फ्रीक्वेंसी के मिल जाते हैं क्योंकि उनका एब्जॉर्प्शन नहीं होता।
जिनका हमारे पास में क्या होगा कि ये बढ़ी और घटी के हमें कैसे मिलती हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं, इस डायग्राम को समझें, काफ़ी इंपॉर्टेंट डायग्राम है। पहले फिर से मैं एक बार इसको फिर से समझाई देता हूँ, उसके बाद इस डायग्राम का एनालिसिस करता हूँ, क्योंकि यही सबसे महत्वपूर्ण है इसका क्वांटम एनालिसिस। अगर हम यहाँ ध्यान दें इस चीज़ के ऊपर कि भाई ऐसा हमें क्यों मिल रहा है, तो हमें इस, इस चीज़ का भी जवाब देना पड़ेगा कि ये हमारे पास में एक एंटी स्टोक्स लाइन कैसे मिली और स्टोक्स लाइन कैसे मिली, और ये भी बताना पड़ेगा हमें कि ये जो लाइंस मिल रही हैं इसके पास पास, ये जो हमारी रोटेशनल रमन स्पेक्ट्रा मिल रहा है उसका कारण क्या है। एक तो हमें ये बताना पड़ेगा। एक हमें ये बताना पड़ेगा कि यहाँ पे उसी फ्रीक्वेंसी का जो इम्पोज किया था उसी का हमें क्यों मिला, और एक बार हमें बढ़ के क्यों मिली फ्रीक्वेंसी और एक बार हमें कम क्यों मिली। उसके साथ साथ हमें यह भी बताना पड़ेगा इसके अंदर कि Raman Effect का हमें फायदा क्या है, और Raman Effect की अगर हम कंपैरिजन करें और इफेक्टों से, तो उस कंपैरिजन इफेक्ट को हम किस तरीका से एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे कई बार मैंने देखा है यूपीएससी में, आईएएस के एग्जाम और पीसीएस में भी पूछा गया है कि आप एनालिसिस करें कि तीनों में क्या अंतर है। वो पूछता है तीनों में अंतर में क्या होगा। एक अंतर पूछता है हमसे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में, कॉम्पटन में इफेक्ट में और Raman Effect में। क्योंकि अगर तीनों इफेक्टों के बारे में अगर सोचो तो एक चीज कॉमन नजर आती है, क्या कि जो इंटरेक्शंस हो रहा है वो फोटोन का हो रहा है और किसके साथ हो रहा है, मैटर के। तो तीनों इफेक्टों में एक चीज हो रही है कि फोटोन जो हो रहा है वो इंटरेक्ट कर रहा है विद मैटर। समानता अगर तुम देखो तो समानता तुम्हें नजर आती है। विजिबल और अल्ट्रावायलेट से ही तो हमें कॉम्पटन इफेक्ट मिलता है, और विजिबल और अल्ट्रावायलेट से हमें फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मिलता है, और एक्सरे जो से हमें मिलता है कॉम्पटन इफेक्ट। और ये जो है ये भी विजिबल अल्ट्रावायलेट का है। तो जो हमने रेडिएशंस डाले हैं वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में और Raman Effect में सेम है, जबकि कॉम्पटन इफेक्ट में हम जो डाल रहे हैं वो एक्सरे डाल रहे हैं। तो समानता दो में क्या नजर आ रही है कि विजिबल और अल्ट्रावायलेट जो है दोनों में डाल रहे हैं, किसमें, चाहे हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट लें और चाहे हम Raman Effect लें। अंतर ये आ गया, अगर इसे कॉम्पटन से अंतर करेंगे तो कॉम्पटन में ये पता चलेगा वहां एक्सरे यूज कर रहे हैं। तो आप टेबल बना सकते हैं इस तरीका की कि तीनों में हम एक अंतर की टेबल बना सकते हैं कि डिफरेंस क्या है। वहां पे क्या था, वहां ये पता चल रहा था कि लो जेड उसमें प्रीडोमिनेंटली होता है कॉम्पटन इफेक्ट, और हाई जेड पे जो होता है वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। और वो जो थे वो एटॉमिक प्रॉपर्टी थी, एक पर्टिकुलर एक ही तरीका के एटम होते थे वहां, वहां मॉलिक्यूलर प्रॉपर्टी नहीं थी। वो कैसी प्रॉपर्टी थी, एक पर्टिकुलर एटम। अब वो मेटेलिक टारगेट लेते थे कि स्पेशल मेटल यूज कर लेते थे। जैसे अगर हम देखें तो वहां पे हम सीजियम मेटल जैसा यूज कर सकते हैं, किसके लिए, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए, क्योंकि उसका वर्क फंक्शन लो होता है। या हम एल्यूमिनियम यूज कर सकते हैं अगर हम कॉम्पटन इफेक्ट ऑब्जर्व करना चाहते हैं जिसका जेड लो होता है। लेकिन वहां पे क्या एक स्पेसिफिक हो गया, यहाँ पे क्या है, रेंज है, गैस भी यूज कर सकते हो, गैस भी शो कर सकती है Raman Effect, लिक्विड भी शो कर सकता है ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल, लेकिन वहां नहीं है ऐसा। ना तो आप गैस यूज कर सकते हैं वहां, ना आप लिक्विड यूज करते हैं, ना आप ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल यूज करते हैं, वहां एक मेटेलिक टारगेट यूज करते हैं।
अगर अंतर में देखोगे तो वहाँ एक बहुत बड़ा अंतर नजर आएगा। वहाँ अंतर क्या नजर आएगा कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में तो फोटोन कंप्लीटली डिसअपियर ही कर जाता है, और कॉम्पटन इफेक्ट में जाओगे तो कॉम्पटन इफेक्ट में जो है जब हम सब्सटेंस के ऊपर एक्सरे डालते हैं तो स्क्रीन के ऊपर टू टाइप के रेडिएशन मिलते हैं, एक उसी फ्रीक्वेंसी का और एक बढ़ी हुई का। बढ़ी हुई किसका? वेवलेंथ का। फ्रीक्वेंसी कम आती है तो वहाँ पे दो तरीका के हमें केवल मिलते हैं, और यहाँ पे क्या देख रहे हो तो अंतर देख रहे होगे, वहाँ पूरा का पूरा फोटोन जो हुआ वो कंप्लीटली डिसअपियर कर गया, पूरा की पूरी एनर्जी उसकी किसने, इलेक्ट्रॉन ने ले ली। कौन सा इफेक्ट हो गया? Photo electric. और जब हमने एक्सरे डाली, स्क्रीन के ऊपर जाकर देखा तो दो तरीका के रेडिएशन मिले, एक उसी फ्रीक्वेंसी का और एक कम फ्रीक्वेंसी का। मॉडिफाइड और अनमॉडिफाइड रेडिएशन कहलाते हैं। जहाँ फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाती है वहाँ हमारी मॉडिफाइड रेडिएशन हो जाते हैं, और जो उसी फ्रीक्वेंसी का आता है वो अनमॉडिफाइड रेडिएशन कहलाते हैं। यहाँ हमारे पास में तीन है, तीन फ्रीक्वेंसी, एक वही फ्रीक्वेंसी जो हमने डाली है, एक बढ़ी हुई फ्रीक्वेंसी और एक कम फ्रीक्वेंसी। अंतर समझ रहे हो? तो आपके पास में मेन मेन अंतर आपको पता होने चाहिए कि इनमें मेन अंतर क्या है। तो कुछ समानताएँ भी हैं, और मुझसे पूछा जाए तो मैं कहूँगा कि दो से तीन समानताएँ ये सबसे मेन कॉमन है। एक सबसे बड़ी समानता है कि सभी में इंटरेक्शन ऑफ रेडिएशन हो रहा मैटर के साथ, मैटर चाहे जो भी हो, वहाँ मैटर के लिए मेटल हो गई, मेटल टारगेट हो गए, किस किसमें? फोटो इलेक्ट्रिक और कॉम्पटन में। और इसमें क्या हो गया? गैस, लिक्विड और ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल हो गए। फिर जब हम वेवलेंथ की बात कर रहे हैं तो एक समानता हमारे पास आ रही है कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और Raman Effect, उसमें हम दोनों में विजिबल और अल्ट्रावायलेट रेडिएशन डाल रहे हैं और उसमें एक्सरे यूज कर रहे हैं कॉम्पटन में। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में पूरा का पूरा जो फोटोन है वो हमारा एब्जॉर्ब हो जाता है, तो पूरे के पूरे फोटोन की एनर्जी किसमें ट्रांसफॉर्म हो जाती है? इलेक्ट्रॉन को काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में और वर्क फंक्शन में खर्च हो जाती है, तो वहाँ फोटोन का एग्जिस्टेंस नहीं रहता कॉलिजन के बाद, और यहाँ रहता है। और किसमें रहता है? कॉम्पटन में रहता है, क्योंकि कॉम्पटन में स्क्रीन पर दो तरीका के रेडिएशन मिलते हैं, यहाँ तीन तरीका के मिल रहे हैं। एक समानता यह है कि तीनों की थ्योरी में, तीनों ही थ्योरी जो प्लांक थ्योरी है उससे ही एक्सप्लेन होती हैं। एक बड़ी समानता। प्लांक क्या कहता है कि जब फोटोन इंपोज होते हैं तो फोटोन के पास, प्रत्येक फोटोन के पास एनर्जी एच न्यू होती है, या उसे हम लिखते हैं एच न्यू को लिखते हैं ई बराबर एच न्यू को, न्यू बराबर सी बाई लैम्डा। तो एनर्जी जब हम लिखते हैं तो एनर्जी को लिखते हैं एच न्यू और न्यू को लिखते हैं सी अपॉन लैम्डा, और इसको लिखते हैं एस सी और न्यू बार। बार लगती है वेव नंबर हो गया, वेव नंबर होता है वन अपॉन लैम्डा। तो ये पाँच पॉइंट आपके दिमाग में आ जाने चाहिए। मैं फिर से एक बार रिपीट किए देता हूँ। ये जो Raman Effect है वो विजिबल और अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के लिए होता है। गैस, लिक्विड और ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल इसके ऊपर इम्पोज किए, इनके ऊपर इम्पोज किया जाता है ये रेडिएशन। रेडिएशन जो, जो डाला जाता है उसकी वेवलेंथ रीजन ये होता है। स्ट्रॉन्ग और इंटेंस बीम हम इम्पोज करते हैं। किस तरीका के रेडिएशन मिलते हैं जब हम ये डाल देते हैं, ये डाल देते हैं रेडिएशन इसके ऊपर, तो ये तीन तरीका के मिलते हैं। अंडर लो रेजोल्यूशन एक हमें रेले लाइन मिलती है उसी फ्रीक्वेंसी की, एक बढ़ी हुई फ्रीक्वेंसी की मिलती है उसे हम एंटी स्टोक्स लाइन कहते हैं, और एक कम फ्रीक्वेंसी की मिलती है उसे हम स्टोक्स लाइन कहते हैं। तो आफ्टर the scattering, scattering का मतलब इसके ऊपर चलने के बाद तीन तरीका के रेडिएशन मिल रहे हैं, इसको हम बोलते हैं वाइब्रेशनल रमन स्पेक्ट्रा। ये लो रेजोल्यूशन में हमें मिलता है। लो रेजोल्यूशन का मतलब जो हम मोटा मोटा आइडिया ले रहे हैं। और फिर अगर हम कोई अपरेटस ऐसा यूज करें कि अगर इसके आसपास और भी कोई फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का रेडिएशन है उन्हें भी ऑब्जर्व करने का प्रयास करें, उसे कहते हैं हाई रिजोल्यूशन से। तो अंडर हाई रिजोल्यूशन में हमें क्या मिलता है, इन लाइनों के पास पास और डिफरेंट फ्रीक्वेंसी के रेडिएशन भी मिलते हैं। उसका कारण हम बताते हैं कि ये प्योर रोटेशनल रमन स्पेक्ट्रा है। रोटेशनल रमन स्पेक्ट्रम के कारण ये लाइंस हमें मिलती हैं स्टोक्स और एंटी स्टोक्स के पास। तो ये पाँचों पॉइंट पहले आपको पता हो। एक चीज जो बहुत ही महत्वपूर्ण है वो है कि स्टोक्स की जो इंटेंसिटी है वो ज़्यादा होती है और एंटी स्टोक्स की कम होती है। तो ये तुम्हारे पाँच पॉइंट तो देखो इसमें कवर हो गए, और ये तो पॉइंट कवर हो ही जाना चाहिए। और एक कंपेरिजन में बता ही रहा था तीनों का, जो हमें पता ही होना चाहिए। उसके बाद अगला पॉइंट जो हमारा आता है वो ये है कि वाइब्रेशन Raman Effect का सिलेक्शन रूल क्या है। <coughs> ये बेसिकली वाइब्रेशनल सिलेक्शन रूल से ही आया। हाँ जी,
सर रिजोल्यूशन के लिए क्या यूज़ किया सर?
बेसिकली रिजोल्यूशन के क्या के लिए क्या होता है, हमारे पास स्पेक्ट्रोग्राफ होते हैं और हमारे पास क्या होता है कि माइक्रोस्कोप हम यूज करते हैं, अल्ट्रा माइक्रोस्कोप, जो क्या करते हैं बारीक से बारीक लाइनों के बारे में भी आइडिया देते हैं।
सर वो भी तो मतलब जो स्टडी करते होंगे सर, तो उसका भी तो फोटो प्लेट वगैरह जो यूज़ करते होंगे सर, उसका भी तो इफेक्ट पड़ता होगा सर।
किसके ऊपर?
जैसे डिस्टर्ब करेगा सर हमको जब दिखेगी सर वो जो पैटर्न मिलेगा सर हमें, तो हमें जब तो दिखेगा सर जब शायद इंटरेक्ट होगा सर उसका जिस भी चीज़ हम देखेगा जैसे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप वगैरह जो भी है।
हम्म, क्या क्या करेगा? हाँ, बे-, बेसिकली क्या होता है, स्पेक्ट्रम एनालिसिस एक अलग टॉपिक है कि उसको स्पेक्ट्रम के एनालिसिस को हम कैसे करते हैं। स्पेक्ट्रम एनालिसिस पर मैंने थोड़ा सा आइडिया तुम्हें देने की कोशिश की है सदा। सपोज किया तुमने जो फ्रीक्वेंसी डाली, तुम्हें ये पता चला कि जो हमने डाली थी और हमारे पास ऑब्जर्वेशन लेने के लिए यह है कि जो डाली है उससे भी वो, वो भी मिल रहा है हमें, और उसके साथ हमें बढ़ी हुई फ्रीक्वेंसी भी मिल रही है और कम भी मिल रही है। तो हमें उसका जवाब देना होगा कि कम क्यों हुई, उसी की क्यों आई और कम होकर क्यों आई। उसका जब हम वो जवाब देने जाते हैं तो उसके लिए हम पढ़ते हैं वाइब्रेशनल रमन स्पेक्ट्रम। क्या कहता है वाइब्रेशनल रमन स्पेक्ट्रम? ये कहता है कि सिलेक्शन रूल जो होता है वो डेल we की वैल्यू प्लस माइनस वन होती है। तो वेव नंबर हमारा बढ़ा क्यों और घटा क्यों? ये तो हमारे पास में जो वेव नंबर था, ये वेव नंबर एनालिसिस है, याद रखना। वेव नंबर एनालिसिस हम कैसे लेते हैं? एनर्जी को एस सी से डिवाइड कर देते हैं। अगर हमें कहीं पे भी वेव, वेव नंबर पता है और हम चाहते हैं उसके करस्पॉन्डिंग एनर्जी पता चले तो एस सी से मल्टीप्लाई कर दो, एनर्जी मिल जाएगी। <coughs> यह मैं समझा रहा था, हमें अगर वेव नंबर पता चलता है, वेव नंबर और फ्रीक्वेंसी में अंतर है कि वेव नंबर के ऊपर बाल लगा देना, जो उससे वो अंतर पता चल जाए, नहीं तो म्यू भी ऐसे ही बनाते हो, तो ऊपर बाल लगाते ही मतलब हो गया वन अपॉन लैम्डा। तो क्या होगा कि अगर हमें वेव नंबर पता चले तो हम वेव नंबर को एससी से मल्टीप्लाई करें, हमें एनर्जी पता चल जाए। ये बेसिकली क्या होता है कि जो हमारा रिसर्च का काम है वो यही होता है कि लो रिजोल्यूशन हम किससे करेंगे, हाई रिजोल्यूशन किससे करेंगे, ये सब रिसर्च वर्क में आता है तुम्हारा। तो यहाँ पे इस एनालिसिस में हम क्या देख रहे हैं कि ये वाइब्रेशनल Raman Effect का जो, अ, स्पेक्ट्रम है उसमें तुम देख रहे होगे डेल we की वैल्यू प्लस माइनस वन हो गई। तो वेव नंबर एक किसके करस्पॉन्डिंग हुआ? एक वेव नंबर हुआ म्यू, वो किसका था? जो हमने इंपोज किया है। किस पे इंपोज किया है? इस इसके ऊपर, गैस लिक्विड और ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल के ऊपर। अब इसमें सिलेक्शन रूल कहां से पिक्चर में आ जाएगा? ये कहेगा कि भाई दो सक्सेसिव एनर्जियों के बीच में जो अंतराल होता है वो हमारा डब्लू का होता है। डब्लू का मतलब समझ रहे हो? डब्लू जैसे दिखा रहा था मैं पीछे टॉपिक में से, G V plus one minus G V, wave number vibrational का वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर में और वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर इसके अगले वाले में, दो सक्सेसिव के बीच। तो यहाँ पे जब हम इसकी वैल्यू लेते हैं तो तुम्हें मैंने पीछे लेक्चर में पढ़ाया था, जी वी जो हमारा आके निकल के आता है वो ओमेगा we plus कैसा आया था, हाफ आया था, याद करो ये था। तो यहां जब जी वी का मतलब हुआ वेव नंबर, कब? जब vibrational quantum number V use किया है। और अगला वेव नंबर कहां मिलेगा तुम्हें वी के बाद? We plus one में। तो यहां omega V plus three by two हो गया, क्योंकि वी को we plus one से बदलो है।
अब यहाँ पे ये तो, तो तुम्हारा था ही जो तुमने इंपोज किया है, और इसमें प्लस माइनस क्यों हुआ? प्लस माइनस इसने करा दिया कि भाई इसमें जो वैल्यू है, दो सक्सेसिव एनर्जी लेवल के बीच में ट्रांजिशन है, वो तो यहाँ से आ गया, और प्लस और माइनस आने का ही तो कारण ये हो गया। ये तो वेव नंबर तुम्हारा बन गया कितना, यहाँ का वेव नंबर म्यू बार और यहाँ का म्यू बार प्लस ओमेगा और यहाँ पे म्यू बार माइनस ओमेगा, ये बन गई तीन लाइन, एक ये आ गई, एक ये आ गई, एक ये आ गई, वो तो वही आ गई किसका, जो हमने इंपोज किया, this one, और एक हमारी बढ़ के आ गया वेव नंबर, और वेव नंबर अगर बढ़ा है इसका मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ी है, मीन्स एनर्जी बढ़ी है, वेवलेंथ घटी। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज जो मुझे बतानी है कि जो यहां गैप होता है, this gap, और जो यहां गैप होता है वो सेम होता है। तुम कहोगे सर क्यों? क्योंकि इसमें ओमेगा ही तो ऐड हुआ है और इधर ही ओमेगा सब्ट्रैक्ट हुआ, तो ये दोनों गैप सेम हैं, इन दोनों के बीच गैप सेम है। तो ये हमारा जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो सिमेट्रिकल होता है। सिमेट्रिकल किसको कहते हैं? एक रेले लाइन और इसके आगे उतना ही वेव नंबर अगर हम ऐड कर रहे हैं इसके साथ साथ, तो इधर भी इतना ही सब्ट्रैक्ट करें, ये सिमेट्री बन गई। जो हमारा बढ़ा हुआ आया वो तो हमारा हो गया वेव नंबर का एंटी स्टोक्स लाइन बन गई उससे, और जो कम आया वो उससे स्टोक्स लाइन बन गई। यही यहाँ समझा रहे हो तुम। अब इसमें समझा रहे हो अगली, अगली बात देखो, एंटी स्टोक्स की जो इसे वेव नंबर के लिए थोड़ा सा ये बना देना, ये क्योंकि कंफ्यूजन करता है। कंफ्यूजन समझ रहे हो? हाँ, इस पे बार लगा दिया करो, ओमेगा पे मत लगाओ लेकिन इस पे लगा दो, नहीं तो ये कंफ्यूजन देता है। यहाँ एंटी स्टोक्स लाइन और स्टोक्स इंटेंसिटी, इनकी जो इंटेंसिटी है वो उसका एक्सप्रेशन होता है ई की power minus omega S C upon K T. और ओमेगा ये this omega है, ये जो हमारा ओमेगा था, ये वेव नंबर ही है। कौन सा वाला? जो यहां से वेव नंबर में, यहां से यहां तक वेव नंबर में चेंज हुआ है, ये ओमेगा है, तभी तो इसमें ऐड होकर आया ये, और ये भी ओमेगा है वेव नंबर के लिए। और अगर एनर्जी पूछे इस ओमेगा के करस्पॉन्डिंग तो एनर्जी होगी एस सी ओमेगा। क्यों?
सब बाहर भी लगा उसका है
हाँ ई अपॉन के टी होता है।
हम्म हाँ, इस पे बार इसलिए लगा दिया मैंने कि बाहर से हमें ये पता चलेगा कि ये जो डिस्कशन हो रहा है वो वेव नंबर में हो रहा, ना कि फ्रीक्वेंसी में।
एक बार ऐसा जो बाहर है सर अपनी मैच को लगा
इस यहाँ यहाँ लगाने की कोई जरूरत नहीं है।
वहाँ भी लगा।
अच्छा, यहाँ लगाना चाह रहे हो यहाँ भी लगा दो, कोई फर्क नहीं है उससे, लगा दोगे तब भी कोई बात नहीं। वो तो केवल हमारा वेव नंबर एनालिसिस बता रहा है। जब भी आप बार लगाएं तो उसको समझ लेना कि हमने किसके लिए यूज किया है, वेव नंबर के लिए। सिंबल पे लिख देना है।
तो ये हमारी एंटी स्टोक्स लाइन, उसका जो वेव नंबर होगा वो म्यू बार प्लस ओमेगा होगा, और जो हमारी स्टोक्स लाइन है उसका wave number mu bar minus omega होगा। अगर इनकी एनर्जी चाहिए अब हमें, सब वो कहता है इसकी एनर्जी बताइए, तो इसके साथ एस सी से मल्टीप्लाई कर देना। इसकी एनर्जी पूछे, ये एनर्जी होगी, बात नहीं समझे। और इन्हें अगर तुम्हें बार को कभी भी बदलना, वेवलेंथ लानी है तो इसका जस्ट रिवर्स कर देना। और लेमडा अगर हमें पता चल जाएगा तो वेव नंबर्स को वन अपॉन लेमडा लिख दो, और फिर हमें पता है कि अगर फ्रीक्वेंसी चाहिए तो फ्रीक्वेंसी, वेलोसिटी और वेवलेंथ का रिलेशन हमारे पास है। और एक चीज याद रखना कि एनर्जी जो निर्भर करती है वो एनर्जी इस तरीका से आती है हमारी एस सी अपॉन लेमडा या एस सी म्यू बार। तो अगर हमारी वेव नंबर बढ़ता है तो एनर्जी बढ़ती है। और दूसरा फॉर्मूला हमारा आता है एच न्यू, इन दोनों में अंतर समझ लेना। ये फ्रीक्वेंसी के लिए यूज कर रहे हो, ये हमारा वेव नंबर के लिए यूज कर रहे हो। फ्रीक्वेंसी जो होती है वेलोसिटी ऑफ लाइट को अगर वेव नंबर से मल्टीप्लाई करें तब मिलती है। ये अंतर समझा रहा हूं मैं, कभी तुम इनमें ही कंफ्यूज होते रहो, कंफ्यूजन मत रखो। एक, एक सवाल ये जरूर है कि वेव नंबर में हम क्यों पढ़ते हैं, इसका भी फायदा होता है इसलिए पढ़ते हैं इसे। हाँ, लेकिन मैंने अभी इस पर डिस्कशन दिया ना, कभी मौका मिला तो कभी आगे बताऊंगा क्या, क्यों हम इस पर क्यों पढ़ते हैं। फिर बच्चों ये एंटी स्टोक्स, अ, इंटेंसिटी और स्टोक्स इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन याद रखो, ई की power minus omega S C upon K T. क्या देखोगे कि एंटी स्टोक्स ये वेव नंबर है ओमेगा, ये किस कहां से आया फॉर्मूला, ई की power minus delta E upon K T से, और डेल्टा ई कितना है ओमेगा एस सी। देख रहे हो इनमें जो अंतर आएगा किस ऑर्डर का आएगा, उसी ऑर्डर का तो आएगा ओमेगा एस सी। हमारी एंटी स्टोक्स की इंटेंसिटी कम क्यों है, इसका जवाब मैं यहां दूंगा, अभी नहीं दे रहा हूं यहां, लेकिन ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन समझाई मैंने। देखो चार बातें यहां से फिर सीखो। वाइब्रेशनल रमन स्पेक्ट्रा का अगर पूछता है, एक क्वेश्चन सबसे महत्वपूर्ण जो यहाँ पूछा जाता है वो पूछा जाता है इसका सिलेक्शन रूल क्या होता है। तो वाइब्रेशनल का सिलेक्शन रूल लगाना डेल we बराबर प्लस माइनस वन। हमसे पूछता है कि एंटी स्टोक्स का वेव नंबर कितना होता है, तो हम आंसर लगाएं म्यू बार प्लस ओमेगा। अगर हमसे स्टोक्स का पूछता है वेव नंबर तो आंसर लगाएं म्यू बार माइनस ओमेगा।
और अगर हम एस सी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये एनर्जी मिल जाएगी इनकी दोनों की, क्योंकि वेव नंबर में और एनर्जी में रिलेशन है। अब हम इससे आगे बढ़ें, एंटी स्टोक्स और स्टोक्स इंटेंसिटी की रेशो में याद रखें कि इसका फॉर्मूला होता है ई की power minus omega S C upon K T. Intensity temperature पर निर्भर करती है, इंटेंसिटी वेव नंबर पर निर्भर करती है। इसका मैं एप्लीकेशन यहाँ नहीं बताऊंगा, लेकिन यहाँ समझाऊंगा कि इसमें इंटेंसिटी जो हमारी आ रही है वो एंटी स्टोक्स की कम आ रही है और स्टोक्स की ज़्यादा आ रही है। उसका रीजन ढूंढेंगे यहाँ इस डायग्राम में।
सर इस सिलेक्शन रूल में बी है या न्यू है सर?
ये, ये वाला ये वेव नंबर, तो ये जो है वाइब्रेशनल क्वांटम नंबर है, del V vibrational quantum number, और ये हमारा वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम से लिया है। इससे पहले मैंने वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रम तो मैं पढ़ा दिया है। अब देखो हमारा आता है प्योर रोटेशनल रमन स्पेक्ट्रम। एक फॉर्मूला जो मैं तुम्हें रोटेशनल स्पेक्ट्रम में पढ़ा रहा था, फिर से लिख रहा हूं, वो था F J equal to B J J plus one. पढ़ा था नहीं? ये था वेव नंबर के अंदर रोटेशनल एनर्जी का expression in terms of wave number, F J बराबर B J J plus one. और मुझे याद आ रही है बी की वैल्यू यहां थी H upon eight pi square I C, rotational constant कहते थे इसे। बी कितना था यहां? H upon eight pi square I C. H था Planck constant, pi three point one four, C velocity of light और आई मोमेंट ऑफ इनर्शिया। यहाँ हमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसका प्योर रोटेशनल रमन स्पेक्ट्रा का सिलेक्शन रूल चाहिए। इसका सिलेक्शन रूल होता है डेल जे बराबर जीरो प्लस माइनस टू। इसको रिमेंबर रखना है कि डेल जे कितना रहता है, जीरो प्लस माइनस टू। और अगर तुमने पीछे इसका सिलेक्शन रूल पढ़ा हो कौन से केस में, ये पता है किसके लिए है, वर्ड्स याद रखना, प्योर रोटेशनल स्पेक्ट्रा का नहीं, रमन स्पेक्ट्रा। ये एनर्जी लेवल हमने दिखाई, यहां तो जे बदलते जा रहे हैं, zero one two three four five ऐसे। जब हम इस एक्सप्रेशंस में जे को हम जीरो कर देंगे तो एफ जे जीरो आ जाएगा यहाँ। फिर जे की वैल्यू वन लेंगे, जैसे ही वन लेंगे तो यहाँ कितना आ जाएगा, टू बी। फिर हम यहाँ पे जे की वैल्यू कितनी लेंगे, टू, ये आ जाएगा हमारा सिक्स बी। फिर हम जे की वैल्यू आ गए थ्री लेंगे, ये आ जाएगा हमारा ट्वेल्व बी। फिर हम आगे वैल्यू लेंगे फोर, फिर कितना आ जाएगा, क्यों जी, ट्वेंटी। और इससे आगे थर्टी नहीं आ रहा क्या, तो इन गैपों को उसी हिसाब से बढ़ाते चले जाओ। गैप बढ़ा रहे हैं देखो कितना कितना, शुरू में टू बी का, फिर गैप आ गए क्यों जी फोर बी, फिर सिक्स बी, फिर एट बी, फिर टेन बी, तो गैप को वाइड करते चले जाओ। ध्यान दो मेरी बात। अब जब मॉलिक्यूल इन स्टेटों में होगा, इन कौन सी स्टेटों में होगा, रोटेशनल क्वांटम स्टेटों में, रोटेशनल स्पेक्ट्रम पढ़ रहे हो तो मॉलिक्यूल या तो वाइब्रेशनल स्टेटों में होता है या रोटेशनल में होता है। वाइब्रेशनल में होता है तो ये दिखाएगा। तो वाइब्रेशनल क्वांटम स्टेटों में मॉलिक्यूल का होना, और ये सब मॉलिक्यूल में आ जाते हैं, ये गैस लिक्विड ये सब, उनका होना अपने आप में ये बता रहा होता है कि जब वो वाइब्रेशनल स्टेटों के कारण पैदा जो होता है वो तीन लाइंस पैदा होती हैं, एक रेले लाइंस, एक स्टॉक्स और एक एंटी स्टॉक्स। रेले तो वो लाइन है कि वो रेडिएशन एब्जॉर्ब भी ना हो, या अगर वो एब्जॉर्ब भी हो तो उसी, उसी रेडिएशन का जो एब्जॉर्ब किया है उसी का निकाल भी दे। मीन्स ट्रांजिशन अगर वो ऊपर की तरफ चला भी गया, मॉलिक्यूल एक स्टेट से दूसरी स्टेट वापस वा-, उसी स्टेट में वापस आ जाए, तो जो फ्रीक्वेंसी उसने एब्जॉर्ब की थी उसी का निकाल भी देगा। उसको हम क्या कह देंगे, कौन सी लाइन, कौन सी लाइन होगी, रेले लाइन। अब हमें यह बताना होगा कि भाई फ्रीक्वेंसी बढ़ के कैसे आ गई और कम कैसे आ गई, वो हम यहाँ पे देखेंगे इस चीज को। अब आगे सम-, समझो पहले यहीं पे चीजें। यहाँ सिलेक्शन रूल है हमारा, डेल जे की वैल्यू है जीरो प्लस माइनस टू, ये हमारी इंपॉर्टेंट है। सिलेक्शन रूल तो इसका पूछा ही जाता है, इसका भी और इसका भी। मैंने एक वीडियो अलग से भी दे रखी है सिलेक्शन रूल की, काफ़ी पॉपुलर वीडियो है। एक पे मैंने पूरी वीडियो में सारे सिलेक्शन रूल कराए हैं, सबके जितने भी स्पेक्ट्रम हैं सबके सिलेक्शन रूल। क्यों, एक मैक्सिमम क्वेश्चन देखा जाता है सिलेक्शन रूल पे। तो दो सिलेक्शन रूल यहाँ हो गए, वाइब्रेशनल का तो हो गया डेल we की वैल्यू प्लस माइनस वन, और रोटेशनल के लिए हो गया del J equal to zero plus minus two. तो दो सिलेक्शन रूल हमारे पास हैं। यहाँ पे क्या करो, ये हमारे पास जो फिर से ये रमन तो रहे ही, रमन के लिए डिस्कशन दे रहे हो, R for rotational. Rotational Raman के लिए वेव नंबर का फॉर्मूला क्या होगा, वो होगा म्यू जो तुमने इंपोज की है उसका wave number plus minus F J plus two minus F J. J plus two क्यों ले रहे हो, एक सिलेक्शन रूल कह रहा है एक बार तो टू लो, एक बार एक बार जे प्लस टू लो, एक बार जे लो, जब तो दो का अंतर आएगा। एफ जे प्लस टू यहां से ले लो, यहां से वैल्यू ये आ जाएगी B J plus two J plus three, यहां पे पुट करके देख लो। एफ जे प्लस टू कितना बन जाएगा, जे को जे प्लस टू से बदल दो, B J plus two J plus three, ये आ गया, माइनस एफ जे ये आ गया, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, ये आ गया four B J plus three by two.
देखो यहाँ से सॉल्व करके इसको क्या कर दो ना, यहाँ से फोर बी को कॉमन निकाल देना इस पूरे एक्सप्रेशन में, आपने आप ही तुम्हें J plus three by two बचा रह जाएगा। यहाँ इस एक्सप्रेशन का प्लस माइनस ना लेके इसका मॉड लगा दो, इसको तो पहले नहीं इधर ले आओ, इसका इसको इधर ला के लेफ्ट में, और ये जो वैल्यू आएगी वो plus minus four B J plus three by two आ जाएगी, और मॉड लगाते ही प्लस माइनस का प्लस हो जाएगा, तो ये हमारा एक्सप्रेशन ये बन जाएगा four B J plus three by two. Plus minus में ये होगा, यहाँ देखोगे इस एक्सप्रेशन में प्लस माइनस में ये होगा कि ये वेव नंबर तो वो था जो तुमने इंपोज किया फोटोन है, और उसमें एडिशंस भी होकर आएँगे और सब्ट्रैक्शन भी होकर आएँगे। पहली जो फ्रीक्वेंसी हमें यहाँ मिलेगी इधर की तरफ एंटी स्टोक्स लाइन में, वो हमें बढ़ के मिलेगी। अगर हम वेव नंबर में देख रहे हैं, क्योंकि सब वेव नंबर में ले आए हो तुम, तो यहाँ पे म्यू प्लस म्यू बार लगा दूँ, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन देता है। बुक में पता क्या कर रखा है, जगह जगह म्यू लगा रखा है, वो फ्रीक्वेंसी से कंफ्यूजन होता है। तुम हर जगह बार लगा देना वेव नंबर पे जहां भी आ जाए, यहाँ पे भी बार लगा देना, यहाँ भी लगा देना, यहाँ भी लगा देना, उससे तुम्हारा कंफ्यूजन थोड़ा कम हो जाएगा। ये सब वेव नंबर में है, अन्य म्यू फ्रीक्वेंसी लगती है, उससे कंफ्यूजन पैदा होता है। ये सब वेव नंबर में एनालिसिस कर रहे हो, और जब वेव नंबर मिल जाएगा तो एससी से मल्टीप्लाई करके एनर्जी मिलेगी। तो यहाँ पे हमारा पहली frequency wave number mu bar आया, तो यहाँ पे अगली जो आएगा म्यू बार प्लस सिक्स भी आएगा। देखो अंतर कैसे देख रहे हो, six B, ten B, fourteen B, eighteen B. तो शुरू में तो हमारा आ जाएगा सिक्स बी का अंतर, इधर भी और इधर भी। ऐसा करोगे ना, एक बार प्लस साइन लोगे तो प्लस का तो ये डिस्कशन चल रहा है, माइनस भी तो लोगे, माइनस के इधर आ जाओगे। जब हमारा प्लस चलेगा तो इसमें सिक्स भी जुड़ेगा पहली लाइन में वेव नंबर में, अगली में जुड़ जाएगा, यहां तक पहुंचोगे टेन बी, उससे अगली बारी में जाओगे फोर्टीन बी, उसके बाद अगली वाली लाइन में जाओगे एटीन बी, ऐसे यहां कम होता चला जाएगा। इसका वेव नंबर कितना बना, इतना, इसका कितना बना mu bar plus ten B, इसका कितना बनेगा mu bar plus fourteen B, ऐसे ही तो बढ़ जाएगा। अगला बार आ जाएगा mu bar plus eighteen B, और इधर आओगे इसका mu bar minus six B, अगला mu bar minus ten B, and so on so on. तो समझ ही गए होगे, ऐसे ही करते चले जाओ।
अभी समझाऊँगा वहाँ डायग्राम पे क्यों बढ़ती है, वो डायग्राम पे समझाऊँगा। लास्ट का क्वेश्चन तो यही रह जाएगा कि बढ़ के क्यों आई, घट के क्यों आई। पहले तो जो आ रहा है उसे डिस्कस कर रहे हो और फिर बाद में लास्ट में क्या डिस्कस करोगे कि घटी और बढ़ी कैसे, वो ही बताना है बस, फिर तो ये पूरा ही खत्म हो जाएगा। अब मेरी बात को पहले सुन लो, क्वेश्चन आता क्या है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन क्या आता है उसको सुनो। अगर हम जनरल रोटेशनल स्पेक्ट्रम को देखें, मॉलिक्यूल का जनरल रोटेशनल स्पेक्ट्रम, जिसे हम इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम भी कहते हैं या हम फार इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम कहें रोटेशनल के केस में, तो वहाँ पे क्या देखते हो तुम, टू बी टू बी का अंतर आता है वेव नंबर में। देख सकते हो तुम पीछे जाके अपने टॉपिक में। यहाँ पता क्या देख रहे हो, पहला अंतर तो आता है सिक्स बी का और फिर four B four B four B चलता है। पहले गैप, ये जो लेवल है इसमें थोड़ा गैप वाइडर होगा, फिर ये छोटा छोटा मतलब रहेगा बराबर। फिर ये क्वेश्चन आया हुआ है कंपटीशंस की दुनिया में, पता क्या कैसा पूछा गया इसमें क्वेश्चन पूछा गया कि एंटी स्टोक्स लाइन है वो वेव नंबर में, वेव नंबर में उनकी क्या-क्या पॉसिबिलिटीज होंगी वेव नंबर रखने की, तो उसमें आंसर लगाना था तुम्हें mu bar plus six B, mu bar plus ten B, mu bar plus fourteen B. कितनी बार क्वेश्चन आता है, फायदा क्या होगा? फायदा सुनो, अगर इसका फायदा देखना चाहते हो तो इसमें फायदा सबसे बड़ा ये होगा कि अगर हमें ये इस, ये इसका वेव नंबर पता चल जाए इसका कितना है और ये पता चल जाए तो हमें बी पता चल जाएगा। क्यों? इसका वेव नंबर पता है, इसका भी वेव नंबर पता है, तो इन दोनों का अंतर हमारा सिक्स बी होगा। सिक्स बी होते हमें बी पता चल जाएगा, सिक्स से डिवाइड करके बी निकाल लोगे और बी की वैल्यू हो जाएगी H upon eight pi square I C, I निकाल लोगे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकलते ही आर निकल जाएगी बॉन्ड लेंथ। तो फायदा तो हो रहा है, यही तो इसलिए तो इसे कर रहे हैं। अगर कुछ ना फायदा होगा तो इसे पढ़ेंगे क्यों, उस तरीका से। लेकिन दो कॉन्क्लूजन्स मैं बताना चाहता हूँ, दोनों को सुन लो। एक, इसका सिलेक्शन रूल हमें पता हो, डेल जे की वैल्यू जीरो प्लस माइनस टू होती है, नंबर वन। दूसरा, यहाँ पे गैप सेम नहीं होता। शुरू में एंटी स्टोक्स लाइन जो हमें मिलती है उसमें जो वेव नंबर की फॉर्म में मिलती है उसका वेव नंबर जो शुरू में वेव नंबर था उसमें सिक्स भी जुड़ के मिलता है। ये पहली लाइन कहलाती है एंटी स्टोक्स की। फिर ये सेकंड लाइन जो आती है उसमें वेव नंबर में टेन बी ऐड होकर मिलता है। वेव नंबर किसका? जो तुमने रेडिएशन इंसिडेंट डाला था। उससे आगे वाले में जो मिलता है हमें उसमें फोर्टीन बी ऐड होता है। ये तो चलता है हमारा किसके लिए? एंटी स्टोक्स के लिए। और जो हमारी स्टोक्स लाइन है जिसमें वेव नंबर कम हो गया, वहाँ पे जो वेव नंबर है, शुरू में अगर हमारा वेव नंबर म्यू था, बाल लगाई रखा हमने समझाने को, क्योंकि वेव नंबर की, के लिए मैं बाल लगा रहा हूँ जगह जगह, तो mu bar minus six B, ये पहली line Stokes line. Second line के लिए म्यू बार माइनस, अब देखो क्वेश्चन कैसे पूछ लिए जाते हैं आजकल, कैसे पूछे जाते हैं, ये तो फॉर्मूले तो इनके सीधे ही पूछे गए हैं। इस पर क्वेश्चन देखोगे तो वेट में आए हुए हैं क्वेश्चन काफी सारे। फिर पता है कैसे पूछता है, कहता है कि रोटेशनल रमन स्पेक्ट्रम के अंदर फर्स्ट एंटी स्टोक्स लाइन और फर्स्ट स्टोक्स लाइन जो हमें मिलती है उनका वेव नंबर इतना है। अब कहता बी निकालो, आई निकालो, तो तुम्हें पता चलेगा। ये अंतर दे रहा हूं मैं क्वेश्चन में, ये अंतर, तो पहली लाइन ये और पहली लाइन ये, ये तो स्टोक्स की हो गई, ये एंटी स्टोक्स की हो गई, तो इन दोनों का अंतराल बारह बी होगा। सिक्स बी इधर को गए हो और सिक्स बी इधर आए हो, तो इनमें अंतर कितना बन गया, ट्वेल्व बी हो गया ये पूरा। तो ट्वेल्व बी अगर हमें दे रखा तो बी निकाल लोगे। और फिर ऐसा भी कह सकता है कि ये हमारे, हमें पता चला कि एंटी स्टोक्स लाइन और स्टोक्स लाइन, इनकी पहली लाइनों के बीच में वेव नंबर का डिफरेंस इतना है। सेकंड जो हमारी लाइन है एंटी स्टोक्स लाइन, बताइए उसकी वैल्यू क्या होगी। तो हमें जब इन दोनों का अंतर हमें दे रखा है तो हमें बारह भी दे दिया, और जब हम सेकंड लाइन पे जाएँगे तो वेव नंबर में हमें टेन बी ऐड करना है। तो जब हमें बारह बी देगा तो उससे हमें पहले बी निकालना पड़ेगा, फिर टेन बी निकालोगे, फिर उसे ऐड करोगे। अब भी नहीं समझे बात, ऐसे आते हैं आजकल क्वेश्चन, ऐसे ही बनते हैं। बता दिया कि पहली जो हमारे पास वेव नंबर है स्टोक्स और एंटी स्टोक्स लाइन का रोटेशनल स्पेक्ट्रम में, इतना डिफरेंस जो है वो बन रहा है, या उनके नंबर ही बता दिया, डिफरेंस तुम्हें निकाल करके देखना पड़ेगा। फिर तुम्हें ये पता होना चाहिए कि उन दोनों का डिफरेंस ट्वेल्व बी के बराबर होता है। ये पता ही नहीं चला तुम्हें, यहाँ से और यहाँ तक का अंतर ट्वेल्व बी है। ये ट्वेल्व बी तुम्हें पता है, अब अब इस इधर की भी पूछ सकता है, सेकंड की पूछ सकता है। तो जब तुम्हें ट्वेल्व बी पता चल जाएगा तो बी पता चल जाएगा, और जब बी पता चल जाएगा तो फिर तुम्हें आगे की सब लाइनें पता चल जाएँगी। तुम्हें पहली लाइन तो mu bar plus six B थी, उससे वाली mu bar plus ten B थी, उससे अगली वाली फोर्टीन बी थी। जब कौन सी पूछ ले, इधर कौन सी पूछ ले, कुछ भी संभव है। तो इस कंसेप्ट को तैयार रखो। दो कंक्लूजन्स कभी मत भूलो। बच्चे ये सोचते हैं कि सदा अंतर जो रहता है वो फोर बी का आता है, फोर बी का अंतर सदा नहीं होता, पहला अंतर सिक्स बी का होता है, इधर भी और इधर भी, और फिर फोर बी फोर बी के अंतर पर आते हैं। और जो तुम्हारा जनरल रोटेशनल स्पेक्ट्रम मिलता है वहाँ पे टू बी टू बी का अंतर रहता है सदा वेव नंबर में। ये, ये बे, बेसिक अंतर है, ये चीज याद रखो। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट है सारी जो मैं फिजिक्स बता रहा था, और मैंने मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए किया है कि अगर पीछे के पेपर एनालिसिस को आप करके देखोगे सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी पे आते हैं, इसी कंसेप्ट पर। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपकी समझ आई होंगी बातें। उसके बाद हम इस पे जाएँ कि स्टोक्स और एंटी स्टोक्स लाइन का फॉर्मेशन क्वांटम मैकेनिक्स से कैसे एक्सप्लेन करते हैं, क्यों बनती हैं ये लाइंस। डायग्राम मैंने बना दिया है और डायग्राम हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या देख रहे हो? देख रहे हो कि यहाँ पे जो होता है मॉलिक्यूल के डिफरेंट एनर्जी लेवल होते हैं। ये दो एनर्जी लेवल दिखा रखे हैं सक्सेसिव। अब सक्सेसिव एनर्जी लेवल हमें जब दिखा रखे हैं तो अब ये देखें कि मॉलिक्यूल कहाँ है। सपोज किया मॉलिक्यूल ऑलरेडी इस स्टेट में है, इस स्टेट में वो ऊपर जाएगा, ऊपर एनर्जी लेवल खाली है और ऊपर से फिर वापस आएगा। सपोज किया वो ऑलरेडी ऊपर था, ऊपर की स्टेट में था, उसने वहाँ से फोटोन एब्जॉर्ब किया और ऊपर चला गया, इससे ऊपर की एक्साइटेड एनर्जी लेवल में। अब गया तो कहाँ से था? हायर एनर्जी स्टेट से, और लौट आया नीचे की तरफ। अब वहाँ पर फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी क्योंकि उसकी एनर्जी बढ़ जाएगी अब।
नीचे खाली था।
हाँ, इसके नीचे खाली थी, सारी थोड़ी भरी हुई है मॉलिक्यूल की। देखो यहाँ ध्यान से दो, अगर इन डायग्रामों को देख रहे हो तो इसमें तुम्हें क्या पता चलेगा? इसमें यह पता चलेगा कि सपोज किया मॉलिक्यूल इस स्टेट में था यहाँ और ये यहाँ से यहाँ चला गया, गया तो यहाँ से यहाँ था लेकिन लौटा यहाँ से फिर ये नीचे की स्टेट में, तो इसमें, इसमें जो ये एनर्जी डिफरेंस है वो ऐड हो गया। और ये कौन सी, जब जैसे ये हमें क्या समझाना है, ये एनर्जी थी हमारी, यहाँ से देखो ये यहाँ पे देखो ये, ये एनर्जी ऐड हो गई, ये जो पूरी एनर्जी है ये हमारी डेल्टा ई है, और इसकी वैल्यू कितनी है, E dash minus E double dash. क्या देख रहे हो? अगर मॉलिक्यूल ऑलरेडी हायर एनर्जी स्टेट में था और वो हायर एनर्जी स्टेट से रेडिएशन एब्जॉर्ब किया और ऊपर की एक्साइटेड स्टेटों में चला गया और वापस लौटा, तो वो उसी स्टेट में नहीं लौटा जहाँ से गया था, बल्कि क्या किया, एकदम से ग्राउंड स्टेट में आ गया। तो क्या हुआ, इसमें ये एनर्जी और ऐड हो गई, ये डेल्टा ई, और ये एनर्जी किसकी थी, फोटोन के पास ऑलरेडी थी, तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी हमारी बढ़ गई। और फ्रीक्वेंसी बढ़ने का मतलब कौन सी लाइन बन गई, एंटी स्टोक्स लाइन। यहाँ पे दिखाया गया है एंटी स्टोक्स लाइन समझा रहा है। अब दूसरी बात सुनो जो महत्वपूर्ण है, ये इसकी इंटेंसिटी कम क्यों हुई? वो इसलिए हुई क्योंकि मॉलिक्यूल जनरली एक्साइटेड स्टेट में कम होते हैं, होते तो हैं लेकिन कम होते हैं। तो जब तुम इंसिडेंट रेडिएशन इस पर इंपोज करोगे तो जब यहाँ होंगे ही कम तो ये कम ही पहुंचेंगे ऊपर, कम ही मिलेंगी लाइनें, इसलिए इंटेंसिटी कम आई। तो देख रहे होगे यहाँ इंटेंसिटी कम दिख रही होगी, ये पुअर इंटेंसिटी, यहाँ ज्यादा इंटेंसिटी है। ज्यादा संभावना क्या है? ज्यादा संभावना है कि मॉलिक्यूल यहाँ होगा ग्राउंड स्टेट में, रेडिएशन तुमने डाला, यहाँ से ऊपर पहुँच गया इस एनर्जी स्टेट में। अब गया तो ग्राउंड से था, लेकिन जब लौटा तो ग्राउंड में नहीं लौटा, ऊपर के एक्साइटेड लेवल में रह, रह गया। अब एक्साइटेड लेवल का मतलब समझ रहे हो, एक तो यही दोनों में अंतर है और फिर इससे ऊपर के एनर्जी लेवल है। तो यहाँ पे क्या हुआ, अगर ये यहाँ से, यहाँ से गया था और यहाँ पहुँचा इस एनर्जी लेवल में, अब लौटा वापस ऊपर के एनर्जी लेवल से यहाँ, तो ये यहाँ वापस नहीं लौटा बल्कि यहाँ रुक गया। अब यहाँ पे इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो कम हो गई, एनर्जी कम हो गई। कितनी कम हो गई? डेल्टा ई घटा दोगे जो तुमने डाली थी। यहाँ पे क्या हो गई, एनर्जी कम हो गई, फ्रीक्वेंसी कम हो गई, तो कौन सी लाइन बन गई? देखो यहाँ बननी, ये स्टोक्स लाइन है। अगली बात सुनो ध्यान से, यहाँ ज्यादा संभावना इसी की है, ये वाली, क्यों? ग्राउंड स्टेट में ज्यादा होंगे। और तुमने कहा सर अगर वापस ही लौट आए, आ जाने दो वापस, वो तुम्हारी रेले लाइन बन गई। क्यों जी? और रेले लाइन इसलिए ज्यादा इंटेंस है क्योंकि संभावना, ये इसकी संभावना बहुत ज्यादा है कि जहाँ से गया था वहीं लौट के आ जाए, आ जाने दो, उसी फ्रीक्वेंसी का हमें मिल जाएगा स्पेक्ट्रम में। और वो लाइन क्या कहलाएगी, ये देख रहे हो ज्यादा इंटेंसिटी की ये रही, एक्साइटिंग लाइंस, रेले लाइंस क्यों मिल गई? ये एक्साइटेशन के थ्रू मिली है, मॉलिक्यूल रेडिएशन एब्जॉर्ब किया, एक्साइटेड होकर हायर स्टेट में गया, उसी फ्रीक्वेंसी का फोटो निकाल दिया जो एब्जॉर्ब किया था, वापस वहीं आ गया। तीसरी से चौथी पॉसिबिलिटी तुम्हें दिखेगी नहीं, अब भी नहीं समझे। ये तुम्हारी जो रेडिएशन उसने एब्जॉर्ब किया था, उसी रेडिएशन, उस एनर्जी को एब्जॉर्ब करके अगर मॉलिक्यूल हायर स्टेटों में चला गया और वापस वहीं लौट आया जहाँ से गया था, तो ये परफेक्टली इलास्टिक कॉलिजन हो गया, उसी फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन एमिट हो जाएगा सेम, और उसमें क्या होगा, ना फ्रीक्वेंसी घटेगी ना बढ़ेगी। और गया तो था ऊपर के एनर्जी लेवल से और लौट आया ग्राउंड स्टेट को, तब वहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, वो बढ़ के आ जाएगी, वहाँ एनर्जी बढ़ जाएगी, और वो लाइन कौन सी कहलाएँगे? हाँ जी, एंटी स्टोक्स लाइन। और स्टोक्स में उल्टा कर दो, गया ग्राउंड से था और ग्राउंड से ऊपर चला गया और ऊपर ही रह गया, उसी लेवल पर नहीं लौटा। यहाँ यही तो समझा रहे हो। और यहाँ से ये सक्सेसफुली क्वांटम मैकेनिक्स अप्लाई हो जाएगी। दो चीजें इसमें सीख, सीख लो। ए, तुमसे क्या कहा जा रहा है, एनर्जी एस सी बाई लैम्डा है, जहाँ भी energy S C by lambda means Planck theory लगा रखी है। तीनों इफेक्टों में photo electric effect, Compton effect और Raman Effect में एक समानता और भी है। कौन सी समानता है? एक समानता इनमें यह भी है कि तीनों ही इफेक्ट में प्लांक थ्योरी को लगाया गया है कि फोटोन के पास एनर्जी एच न्यू या एच सी बाई लैम्डा होती है। तीनों में यही लगाया है, तीनों में ये समानता भी है। ये बताता है कि गैस, लिक्विड और ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल के भी discrete set of energy level होते हैं, मीन्स कंटिन्यूअस एनर्जी नहीं होती। तो ये क्वांटम मैकेनिकल ट्रीटमेंट है। नहीं समझ पाए? ये क्वांटम मैकेनिकल एक्सप्लेनेशन है। अब तुम्हें कहीं समझाना पड़ेगा तो डायग्राम बना के सिखानी बतानी पड़ेंगी, इंटरव्यू में पूछते हैं ऐसी बातें। I S mains लिखना उन्हें जरूरत है इन्हें समझाने की, डायग्राम बनाते हैं बच्चे, समझा देते हैं, एक्सप्लेन कर देते हैं चीज। अब आता है तुम्हारा इसका फायदा। मैं कितना समय लगा चुका हूं? तो अब तो एक घंटा है।
प्लांक की सर प्लांक की थोड़ी कोई
हाँ, Planck, Planck theory, Planck theory कोई एक्सप्लेनेशन है, प्लांक से ही एक्सप्लेनेशन आती है इसकी। प्लांक थ्योरी का फर्दर कंफर्मेशन है। क्लासिकल ट्रीटमेंट नहीं समझाया मैंने, क्लासिकल तो क्योंकि फेल है इसलिए क्वांटम एक्सप्लेनेशन दी है। ध्यान दो, इसका फायदा क्या है? फायदा यह है कि अगर हम रमन स्पेक्ट्रम लें और एक इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम लें, इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम तो वही थे जो हम इससे पहले टॉपिक में पढ़ रहे थे। जब हम इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी यूज करते हैं तो क्या देखा कि जो मॉलिक्यूल सेंटर ऑफ सिमेट्री रखते हैं, जो फ्रीक्वेंसी इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम में ऑब्जर्व होती है वो रमन में नहीं मिलती। अगर रमन स्पेक्ट्रम और इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम कोइंसाइड नहीं करता, इसका मतलब है जो मॉलिक्यूल है वो सेंटर ऑफ सिमेट्री रखता है। जैसे CO2 molecule है, सेंटर ऑफ सिमेट्री है, कार्बन के साथ इधर भी ऑक्सीजन और इधर भी ऑक्सीजन, यहाँ सी एस टू है, ये कार्बन के साथ इधर भी एस और इधर भी एस, तो यहाँ पे तुम्हें सिमेट्री दिख रही होगी, कार्बन के दो इधर इधर भी दिख रही होगी सिमेट्री।
ये अगर इसका इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम एनालिसिस करें और इसका रमन स्पेक्ट्रम एनालिसिस करें तो दोनों कोइंसाइड नहीं करते, और दोनों अगर कोइंसाइड नहीं करते तो ऐसे मॉलिक्यूल कहते हैं कि उनमें सेंटर ऑफ सिमेट्री एग्जिस्ट करती है। और अगर वो कोइंसाइड कर गए तो फिर सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं होती। इसमें बताया गया कि इसमें दो स्ट्रॉन्ग इंफ्रारेड बैंड्स बनते हैं। क्वेश्चन सीधा ही इंपॉर्टेंट लाइन याद रखना, इसमें जो मिलते हैं वो दो स्ट्रॉन्ग इंफ्रारेड बैंड्स मिलते हैं, मींस दो पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के रेडिएशंस, इंफ्रारेड रेडिएशंस ज्यादा एब्जॉर्ब होते हैं, वही बैंड कहलाते हैं। N two O, N O two, S O two, S two O, इनके अंदर थ्री स्ट्रॉन्ग इंफ्रारेड बैंड्स मिलते हैं। ये तो सीधे फैक्ट याद करने हैं तुम्हें। जो सेंटर ऑफ सिमेट्री के अगर दोनों तरफ दो मॉलिक्यूल हैं तो दो स्ट्रॉन्ग इंफ्रारेड बैंड बने, ऐसे याद कर लेना। इसमें तुम देख रहे होगे तीन है, N two O, N O two, तीन एटम है ना, N two O, N O two, S O two, S two O, तीन तीन एटम से मिलकर बना है, तो ये थ्री स्ट्रॉन्ग इंफ्रारेड बैंड बनाते हैं। इनमें इसका इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम और रमन स्पेक्ट्रम ये दोनों आपस में मैच कर जाता है, सारी फ्रीक्वेंसी नहीं, कुछ फ्रीक्वेंसीज। अगर वो मैच कर जाती हैं फ्रीक्वेंसीज, उन फ्रीक्वेंसियों को हम कहते हैं कि अगर फ्रीक्वेंसी आपस में मैच कर गई तो सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं होगी, इसलिए ये मॉलिक्यूल सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं रखते। देखो ऐसे बनना एन एन ओ, यहाँ कहाँ सिमेट्री है? ये हमारे पास जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है एन एन ओ, इसमें हम देख रहे हैं सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं कर रही। तो क्या होता है कि जो हमारे स्पेक्ट्रम के अंदर जितने भी सेंटर ऑफ सिमेट्री के मॉलिक्यूल हैं उनमें यह देखा जाता है कि रमन स्पेक्ट्रम और इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम कोइंसाइड नहीं करता, और अगर वो कोइंसाइड कर जाती हैं कुछ फ्रीक्वेंसीज तो फिर सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं होती। वो एग्जाम्पल बता दो। इनमें ये याद रखो कि यहाँ दो इंफ्रारेड एब्जॉर्प्शन बैंड बनते हैं, इसमें तीन बनते हैं। उसके बाद एक चीज जो हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है वो है कि जो पोलराइजेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल है, एक होता है डायपोल मोमेंट। इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम में मैं कुछ थोड़ा सा अंतर बताना चाहूंगा कि इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम में और रमन स्पेक्ट्रम में क्या अंतर है। रमन स्पेक्ट्रम जो पैदा होता है वो पोलराइजेबिलिटी को मॉलिक्यूल से पैदा होता है। मॉलिक्यूल क्या रखता है? पोलराइजेबिलिटी। जानते हो पोलराइजेबिलिटी क्या होती है? एक ईएमटी में लेक्चर दूंगा मैं, वहां पे बताऊंगा तुम्हें कि पोलराइजेबिलिटी किसे कहते हैं और रमन स्पेक्ट्रम से जोड़ूंगा उसे कि रमन स्पेक्ट्रम में पोलराइजेबिलिटी का क्या रोल रहा। आज नहीं बता रहा हूं, लेकिन आपको याद रखना है कि पोलराइजेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल जो है वो Raman Effect के लिए जिम्मेदार है, जबकि डायपोल मोमेंट,
Polarization per unit.
हाँ, polarisation per unit electric field बता रही है, या di-, di-, dipole moment पर, हाँ, पर यूनिट वॉल्यूम, ऐसा क्या?
Dipole moment per unit volume.
कितनी तरीका की होती है पोलराइजेबिलिटी, कौन कौन सी?
Electronic, ionic और
पी बराबर अल्फा ई, ये होता है expression. Dipole moment per unit electric field, ये है डेफिनेशन तो अल्फा की। अभी मैं नहीं बता रहा हूं, थोड़ा सा वेट करो, उसका बताऊंगा कहां से आता है ये। तो पोलराइजेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल ये रेस्पॉन्सिबल होती है और डायपोल मोमेंट जो है वो रेस्पॉन्सिबल होता है इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम के लिए। उसके साथ साथ दो तीन बातें मैं इसमें इंपॉर्टेंट बताऊंगा कि ये Raman Effect क्यों पॉपुलर हो गया और क्यों इसकी खास खूबी रही। साथ साथ सब ये भी जाने कि भारत से एक ही नोबेल प्राइज आया फिजिक्स में, वो उनका CV Raman का था 1930 में नोबेल प्राइज, और भारत रत्न ने 1924 में, अ, चौवन में था। पहला जो भारत रत्न था भारत का, उसमें तीन लोग थे जिसमें इनका भी एक नाम था। साथ साथ ये बताऊंगा कि नेशनल साइंस डे में 28 फरवरी को जो भारत में मनाते हैं वो Raman Effect की जो डिस्कवरी है वो इसी दिन हुई थी, उसी के उपलक्ष्य में इसे हम मनाते हैं नेशनल साइंस डे। मैं तीन से चार बातें जिन पर चाहूंगा कि डिस्कशन एक बार फिर से दूं, वो बताना चाहूंगा कि भाई Raman Effect का फायदा क्या है। Raman Effect का फायदा सबसे ज़्यादा ये है कि म्यूचुअल एक्सक्लूजन प्रिंसिपल सीधा ये कहता है कि जो हमारे इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम लेते हैं और रमन स्पेक्ट्रम लेते हैं, अगर उनकी आपस में फ्रीक्वेंसी मैच नहीं करती तो हमें पता चल जाता है कि मॉलिक्यूल सेंटर ऑफ सिमेट्री रखता है। इसका उल्टा भी कर सकते हैं, जो मॉलिक्यूल सेंटर ऑफ सिमेट्री रखते हैं, सेंटर ऑफ सिमेट्री का मतलब सेंटर से दोनों तरफ एक सी सिचुएशन बनती है, तो उनके जो स्पेक्ट्रम है इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम और रमन स्पेक्ट्रम वो कोइंसाइड नहीं करते। <clears throat> तो एक तो तुम्हारा देखो ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा क्या है कि ये जो स्पेक्ट्रम डायपोल मोमेंट नहीं रखते उन्हें भी एक्सप्लेन करने में सक्षम है Raman Effect, और जबकि डायपोल मोमेंट अगर नहीं रखते तो इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम उसे डिस्कस नहीं कर सकता। साथ साथ ये पता चलता है कि जो सिलेक्शन रूल है वो इसके वाइब्रेशनल का तो सेम ही रहता है जैसा उसमें रहता था, रोटेशनल स्पेक्ट्रम का एनालिसिस जो है वो चेंज होता है, क्योंकि यहाँ सिलेक्शन रूल जो है वो चेंज है। यहाँ डेल जे की जो वैल्यू थी वो जीरो और प्लस माइनस टू है, वहां जो सिलेक्शन रूल था वो था डेल जे बराबर जीरो प्लस माइनस वन, और जीरो से जीरो ट्रांजिशन नहीं होते थे, अगर तुम्हें याद हो, यही यही पढ़ते थे हम उसमें सिलेक्शन रूल। तो ये दूसरी चीज इसमें क्या है कि जो हमारे पास वहां गैप हैं वो सारे gap two B two B two B के चलते हैं, सब वेव नंबर्स के जो गैप हैं वो टू बी के चलते हैं, किसमें, इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम में। और यहाँ क्या चल रहे हैं, शुरू में सिक्स बी, इधर सिक्स बी, इधर सिक्स बी, फिर फोर बी, फोर बी, तो ये अंतर ही है सारे। देखो एक चीज मैं तुम्हें बता दूं, कॉम्पिटिटिव दुनिया में जब भी तुम जाओगे तो एक क्वेश्चन आएगा, क्योंकि इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन तो निकाल ही लो, चार, तीन या चार तरीका की वैरायटी के न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, उन्हें तो निकाल ही लो, जो भी क्वेश्चन बुक में तुम्हें दे रखे हैं। प्रोफेसर राजकुमार सर की जो बुक है उसमें मुश्किल से आठ दस क्वेश्चन मिलेंगे Raman Effect में, उसमें से मुश्किल से तीन से चार नई वैरायटी के क्वेश्चन होंगे, बाकी सब रिपीट होंगे एक ही पैटर्न के सारे। तो क्या करेंगे, उन त, उनके तीनों चारों पांचों तरीका की वैरायटी के क्वेश्चन निकाल लो, और इंपॉर्टेंट सबसे महत्वपूर्ण तुम्हें बताऊं क्या रहेगा इसमें, अंतर, Raman Effect, Compton effect, photoelectric effect का डिफरेंस, इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम एनालिसिस और रमन स्पेक्ट्रम एनालिसिस में डिफरेंस, और Raman Effect के फायदे, ये तुम्हारे लिए सबसे महत्वपूर्ण है। और चार ये क्वेश्चंस, तो मुझे उम्मीद है कि एक दो घंटे इसमें लगाओगे तो ये तुम्हें आसानी से इसे पूरा कर लोगे। न्यूमेरिकल जरूर निकाल लें इसके ऊपर। तो मुझे उम्मीद है कि काफ़ी फ्रूटफुल टॉक रहेगी ये, और काफ़ी बेनिफिशियल भी, क्योंकि इसमें, अ, सारा का सारा मैंने कोशिश की है एक ही बोर्ड पे कवर करके सारा कंटेंट डिस्कस करने की। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you and best wishes for all of you. जय हिंद।